Good morning everyone. Welcome you online English grammar class. I am Mrs. Anuja Pandey. I am an English teacher in Navjyoti Global School, Pahadpani. Hope you all are fit and fine at home. बच्चों, हम पहले पहली क्लास में बच्चों हम पार्ट ऑफ स्पीच के बारे में पढ़ चुके हैं और उसके आठ टाइप्स के बारे में पढ़ चुके हैं। तो पार्ट ऑफ स्पीच का जो सबसे फर्स्ट टाइप्स हमारा था वो क्या था? नाउन यानी संज्ञा। अब देखो नाउन हमारा किस शब्द से बना है, एन ओ यू एन। तो हम इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं? नेम ऑफ यूनिवर्सल नेशन। ठीक है, हम इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं? नेम ऑफ यूनिवर्सल नेशन इसकी फुल फॉर्म है नाउन की। ठीक है, अब नेम में हमारे क्या क्या आ जाते हैं? पर्सन, प्लेस और थिंग्स। पर्सन कोई भी हो सकता है, ठीक है, गर्ल, बॉयज़ या मैन, वुमेन। प्लेस दिल्ली, मुंबई, ठीक है, थिंग, टेबल, चेयर, कुछ भी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और इस, इसकी डेफिनेशंस हम अभी पढ़ेंगे और फिर उसके हम एग्जाम्पल देखेंगे, फिर उसके टाइप्स। ठीक है, कि नाउन क्या है और ये हमारा कहाँ पे यूज़ होता है। आइए आगे बढ़ते हैं। नाउन यानी संज्ञा, पार्ट ऑफ स्पीच का जो फर्स्ट टाइप्स हमारा क्या है वो क्या है? नाउन यानी संज्ञा। अब सबसे पहले हम बच्चों हम इसकी डेफिनेशंस पढ़ेंगे। डेफिनेशन क्या है, ठीक है, पहले हम डेफिनेशंस को अच्छी तरह समझ लेते हैं जो इसकी परिभाषा है। A noun is the name of a person, thing, place, idea और क्वालिटी ऑफ ए पर्सन। ठीक है, नाउन क्या है? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव को संज्ञा या नाउन कहते हैं। ठीक है, जैसे जैसे Riya, police, girl, table, tea, Delhi, happiness, honesty, nation, death, life, class and extra. ठीक है, तो हमें यहाँ पर क्या दिया गया है कि कोई भी व्यक्ति, यहाँ पर रिया हमारा मतलब क्या है, व्यक्ति है, लड़की है, ठीक है, कोई भी पर्सन है। पुलिस यहाँ पे पर्सन है, गर्ल यहाँ पे पर्सन है, ठीक है, और टेबल यहाँ पे क्या है, कोई वस्तु है यानी थिंग है। टी वो भी हमारी क्या है, कोई वस्तु है। दिल्ली यहाँ पे हमारा क्या है, सिटी है यानी स्थान है। हैप्पीनेस यहाँ पे भाव प्रकट कर रहा है। ऑनेस्टी ईमानदारी, ये भी क्या है, भाव प्रकट कर रहा है। नेशन मतलब राष्ट्रीय Death, life, class and extra, ये सब क्या कर रहे हैं, भाव को प्रकट कर रहे हैं, ठीक है। अब हम सबसे पहले इसका उदाहरण एग्जाम्पल देखेंगे कि हमें क्या, हम एग्जाम्पल से हम क्या समझ रहे हैं। फर्स्ट हमारा क्या है, I like T. T यहाँ पर हमारा क्या है, ठीक है, क्या है टी, ये यहाँ पे आ, मतलब हम भाव को प्रकट कर रहे हैं, बता रहे हैं। I like T, मुझे क्या है, चाय पसंद है, ठीक है। Second, my parents like to, my parents like to go to beach, मेरे पेरेंट्स को क्या है, मतलब बीच में जाना पसंद है। यहाँ पे पेरेंट्स क्या है हमारा नाउन है और बीच भी हमारा नाउन है। पेरेंट्स पर्सन के लिए यूज़ हो रहा है और बीच किसी प्लेस के लिए हमारा, यानी किसी स्थान के लिए यूज हो रहा है। Third, Priya is a kind lady. Priya एक पर्सन है और लेडी यहाँ पे काइंड लेडी जो मतलब ये है, लेडी भी हमारा क्या है, पर्सन है, ये हमारा नाउन को शो कर रहा है। Fourth, he lives in Mumbai, वह मुंबई में रहते हैं। तो यहाँ पे मुंबई क्या है, हमारी सिटी है, यानी कोई प्लेस है, स्थान है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब हम पढ़ेंगे नाउन के टाइप्स, ठीक है। ये तो पहले तो हमने सबसे पहले इसकी डेफिनेशंस पढ़ी थी, वो क्या थी, और अब हम इस पढ़ रहे हैं नाउन के टाइप्स। सबसे पहले हमारा क्या है, कॉमन नाउन यानी जातिवाचक संज्ञा। दूसरा हमारा क्या है, प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। और चौथा हमारा क्या है, थर्ड है हमारा कलेक्टिव नाउन यानी समूहवाचक संज्ञा। फोर्थ है हमारा अब्स्ट्रैक्ट नाउन यानी भाववाचक संज्ञा। अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे जातिवाचक संज्ञा के बारे में यानी कॉमन नाउन, ठीक है। कॉमन नाउन क्या है, जातिवाचक संज्ञा क्या है, सभी व्यक्ति या वस्तुओं के सामान्य नाम, मतलब कोई भी व्यक्ति, कुछ भी हो सकते हैं व्यक्ति, ठीक है, गर्ल्स, बॉय, मैन, वुमेन, ठीक है, ओल्ड मैन, कोई भी, या वस्तुओं के सामान्य नाम को हम कॉमन नाउन कहते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं कि हमें क्या दिया गया है। The name of person और थिंग इन जनरल, ठीक है। ये तो हमारी परिभाषा हो गई और अब हम इसके एग्जाम्पल हम देखेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल ऑफ कॉमन नाउन, ठीक है, एग्जाम्पल ऑफ कॉमन नाउन, लड़का, बॉय, लड़की, गर्ल, पेड़, ट्री, बस, ठीक है, और किताब हमारी हो गई बुक, ठीक है। ये क्या है? कॉमन चीज़ें हैं, कॉमन नाम है, ठीक हो गया। और आगे बढ़ते हैं, अब हम इसके कुछ वैसे एग्जाम्पल्स देखते हैं। मंदिर, टेंपल, सुबह, मॉर्निंग, शाम, इवनिंग, भोजन, फूड, शिशु, इन्फेंट, ठीक है। तो ये ये तो थे हमारे कॉमन नाउन के एग्जाम्पल। अब हम इनके सेंटेंस बनाएंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे हमारा कॉमन नाउन यूज़ हो रहा है, हम इसके एग्जाम्पल पहले देख लेते हैं, ठीक है। Common noun example sentences. He goes to school, यहाँ पे स्कूल क्या है, ठीक है, नाउन है, कॉमन नाउन हमारा शो कर रहा है, वह स्कूल जाता है, ठीक है, वह स्कूल जाता है। सेकंड क्या है, my father is a teacher, teacher और फादर यहाँ पे कॉमन नाउन शो कर रहा है, मेरे पिताजी अध्यापक हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब कॉमन नाउन के और भी हमारे पास सेंटेंस है, उनके एग्जाम्पल है, आइए हम देख लेते हैं। ही वॉक्स टू स्कूल, वह स्कूल चलकर जाता है, ठीक है, यहाँ पे स्कूल हमारा कॉमन नाउन शो कर रहा है। और सेकंड क्या है, my mother is cooking food, मेरी माँ भोजन पका रही है, ठीक है, मदर भी यहाँ पे कॉमन नाउन है और फूड भी यहाँ पे कॉमन नाउन है, ठीक है। एक एग्जाम्पल हम और देख लेते हैं कॉमन नाउन का और इसका सेंटेंस हम बना लेते हैं। I am reading a book, मैं किताब पढ़ रहा हूँ, ठीक है, कॉमन नाउन है, मैं किताब पढ़ रहा हूँ। I take bath in the morning, morning यहाँ पे क्या है, कॉमन नाउन है, ठीक है, मैं सुबह नहाता हूँ, ठीक है। तो ये तो हमारे हो गए थे कॉमन नाउन के एग्जाम्पल। अब हम सेकंड में जाते हैं। सेकंड एग्जाम्पल हमारा क्या है नाउन का, प्रॉपर नाउन यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। अब हम किसको कह सकते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा यानी प्रॉपर नाउन, ठीक है। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशंस देखेंगे, फिर हम इसके एग्जाम्पल देखेंगे। किसी एक विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान या जीव का नाम। किसी एक विशेष यानी मतलब एक विशेष हम कहते हैं ना कि हमारे लिए कोई पार्टिकुलर पर्सन होता है, ठीक है, व्यक्ति, वस्तु या जीव का नाम, किसी एक मतलब कोई एक, ठीक है। The name of a particular person, place, animal और थिंग, हम इसे क्या कहते हैं, प्रॉपर नाउन, ठीक है। ये, ये जो हमारी डेफिनेशंस थी ये हमारी प्रॉपर नाउन की डेफिनेशन थी। अब हम इसके एग्जाम्पल आगे पढ़ते हैं। सबसे पहले हम इसके एग्जाम्पल देखेंगे, एग्जाम्पल्स ऑफ प्रॉपर नाउन, ठीक है। कोई पार्टिकुलर पर्सन जैसे गंगा एक नदी है, ठीक है, दिल्ली विश्वविद्यालय, दिल्ली यूनिवर्सिटी पार्टिकुलर नाम यहाँ पे शो हो रहा है, हरी, ठीक है, शताब्दी एक्सप्रेस, एंड नेक्स्ट हमारा क्या है? ताजमहल, ठीक है। तो ये तो हमारे हो गए प्रॉपर नाउन के एग्जाम्पल, ठीक है। आगे भी हम देख लेते हैं क्या है प्रॉपर नाउन। इशाक न्यूटन, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू, चंडीगढ़ सिटी है, फ्रांस प्लेस, कुतुब मीनार एक बिल्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम प्रॉपर नाउन के एग्जाम्पल और उसके सेंटेंस सबसे पहले हम देख लेते हैं। हम शाहरुख खान से मिले थे, ठीक है, we meet Shahrukh Khan, ठीक है। तो यहाँ पे शाहरुख खान क्या है हमारा, एक पार्टिकुलर पर्सन से हम मिले थे। तो एक शाहरुख खान का जो नाम है वो एक पार्टिकुलर है, मतलब एक पर्सन पार्टिकुलर है, मतलब कोई खास है, ठीक है। नेक्स्ट, वे दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ते हैं, they study at the Delhi University, ठीक है। दिल्ली यूनिवर्सिटी एक प्लेस का नाम से हो रहा है, एक पार्टिकुलर दिल्ली यूनिवर्सिटी का, ठीक है। तो ये सब प्रॉपर नाउन के एग्जाम्पल है, ठीक है। एक हम कुछ और सेंटेंस भी हम इसमें देख लेते हैं। Proper noun example sentences. Radhika विश्व यात्रा पर जा रही है, Radhika is going on a world tour. यहाँ पे राधिका क्या है, एक पर्सन का नाम है, एक पार्टिकुलर पर्सन यहाँ पे राधिका है, ठीक है, जो कॉमन प्रॉपर नाउन को शो कर रही है। नेक्स्ट, हम दी ट्रिब्यून पढ़ते हैं, we read the Tribune, ठीक है। ये एक बुक का नाम है, तो यहाँ पे क्या है, एक पार्टिकुलर, एक मतलब एक अनोखा है, ठीक है। तो ये तो हो गए थे हमारे प्रॉपर नाउन। आगे भी हम कुछ और एग्जाम्पल प्रॉपर नाउन के देखेंगे सेंटेंस बनाते हुए, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, ठीक है। अब देखो जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, ये क्या है, एक पार्टिकुलर पर्सन है। Was Jawaharlal Nehru was the first prime minister of India. India भी यहाँ पे क्या है, एक पार्टिकुलर प्लेस है। जवाहरलाल नेहरू एक नाम है पार्टिकुलर, और इंडिया भी यहाँ पर क्या है, एक पार्टिकुलर प्लेस का नाम है। तो यहाँ पे हमारा ये सब जो शो हो रहा है ये प्रॉपर नाउन है, ठीक है। नेक्स्ट, पेरिस फ्रांस की राजधानी है। Paris is the capital of France. Paris क्या है, फ्रांस की राजधानी है। तो पेरिस एक सिटी है और फ्रांस क्या है, इसकी कैपिटल है, यानी पार्टिकुलर जगह के नाम हमें शो हो रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब हमारा आता है समूहवाचक संज्ञा यानी कॉलेक्टिव नाउन। अब समूहवाचक संज्ञा क्या है, कॉलेक्टिव नाउन, जो शब्द व्यक्तियों या वस्तुओं के समूह का सामुदायिक रूप से वर्ण हम करते हैं, ठीक है, उसे हम कॉलेक्टिव नाउन कहते हैं। The name of a group of person, place, animal और थिंग्स, ठीक है। ये क्या है? हमारे कॉलेक्टिव नाउन है। अब हम इसके एग्जाम्पल, सबसे पहले हम इसके एग्जाम्पल देखेंगे, ठीक है, कि हमारा कॉलेक्टिव नाउन कहाँ पे यूज होता है। सेना दल यानी आर्मी, कमेटी, ठीक है, कक्षा, क्लास, सरकार, गवर्नमेंट, जनता, पब्लिक, ये सब क्या है? हमारे कॉमन नाउन, कॉलेक्टिव नाउन के एग्जाम्पल है, ठीक है। अब हमारा आएगा नेक्स्ट भाववाचक संज्ञा, अब्स्ट्रैक्ट नाउन, ठीक है। किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, कर्म या अवस्था का बोध कराने वाले शब्द क्या होते हैं? भाववाचक संज्ञा यानी abstract noun. A noun denoting an idea, quality और state rather than a concrete object, ठीक है। तो ये क्या है? हमारा अब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। आइए हम पहले इसके कुछ एग्जाम्पल हम पहले पढ़ेंगे कि ये कहाँ पे हमारा यूज़ होता है। एग्जाम्पल ऑफ अब्स्ट्रैक्ट नाउन: हंसी, लाफ्टर, बीमारी, सिकनेस, कामयाबी, सक्सेस, गहराई मतलब डिप्थ, ठीक है। तो हम फिर कुछ सेंटेंस बनाएंगे एग्जाम्पल के साथ अब्स्ट्रैक्ट नाउन के, ठीक है। अब्स्ट्रैक्ट नाउन एग्जाम्पल सेंटेंस है, सूर्योदय का नज़ारा बहुत सुंदर होता है, ठीक है। आपने भी बच्चों देखा होगा जब सूरज उगता है तो वहाँ पे मतलब एक आ, आपने भी देखा होगा कभी सुबह आप जब जल्दी उठ जाते हैं तो सूर्योदय का नज़ारा बहुत सुंदर होता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, the sight of sunrise is beautiful. यहाँ पे क्या है? इसकी सुंदरता, सुंदरता यहाँ पे इसकी शो हो रही है, ब्यूटीफुल, ठीक है, अब्स्ट्रैक्ट नाउन है। नेक्स्ट, राम का भाई गुलामी में रहता है, Ram's brother lives in slavery, ठीक है। तो यहाँ पे स्लेवरी क्या है, गुलामी क्या है, अब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब अब्स्ट्रैक्ट नाउन के और भी सेंटेंस हम देख लेते हैं। भारत को 1947 में स्वतंत्रता मिली, ठीक है, India got freedom in 1947। मैं बचपन में टॉफ़ी खाता था या खाती थी, I ate toffee during childhood. यहाँ पे चाइल्डहुड यानी बचपन क्या है, अब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो बच्चों आप नाउन की डेफिनेशंस भी पढ़ चुके हैं, ठीक है, पार्ट ऑफ स्पीच भी आप पढ़ चुके हैं, नाउन की डेफिनेशंस भी पढ़ चुके हैं, उसके एग्जाम्पल भी पढ़ चुके हैं और उसके टाइप्स भी आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। अगली वीडियो में हम क्लास को अगली क्लास में हम ये पढ़ेंगे कि प्रॉपर नाउन क्या होता है। प्रॉपर नाउन के हम एग्जाम्पल पढ़ेंगे और उनके कुछ उदाहरण और उनके टाइप्स हम पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, अगली क्लास में हम प्रोनाउन के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, ओके, टेक केयर।